Hi everyone, this is Saurabh Thakur and uh, I am an assistant professor in the Department of Higher Education, Himachal Pradesh. So, so many people were asking that what is the full procedure to become an assistant professor. Hindi में बात करता हूँ। सबसे पहले देखिए, आपको UGC NET या फिर HP SET qualify करना पड़ेगा, ठीक है। अपनी थोड़ी सी जर्नी भी बताऊंगा इस वीडियो में कि मेरा क्या स्ट्रगल रहा, कैसे कैसे क्या क्या कठिनाइयाँ आई, कितना सब कुछ करके मैं आज एक असिस्टेंट Professor बना 26 साल की उम्र में। हालांकि बहुत ही यंग भी नहीं है 26 साल, अब तो शादी की उम्र आ गई 2-3 सालों में, लेकिन शादी भी तभी होती है जब जॉब लगती है, है ना। तो खैर शादी की बात अलग है, वापस आते हैं। सबसे पहले तो अगर आप मास्टर्स में अभी जा रहे हो, जैसे आप मास्टर्स स्टार्ट करते हो, your first focus should be the syllabus of your masters. जब आप अपनी मास्टर्स कर रहे हो, कोशिश करो कि मास्टर्स में आप बहुत अच्छे नंबर लेकर आओ, ठीक है। उसके बाद साथ साथ आप UGC NET या फिर सेट की जो एग्ज़ाम होता है, सेट बोले तो अब अपने जो स्टेट का अलग से सेट होता है, जैसे कि मैं एचपी से हूँ तो एचपी सेट है और UGC NET है। UGC NET आप क्वालिफाई करते हो तो आप इंडिया में देखो, एक मैं उस एक बिगिनर के हिसाब से पर्सपेक्टिव से ये आपको वीडियो में अपने इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। फॉर एग्जांपल आप एक बिगिनर हो, आपको कुछ नहीं पता है, तो आप UGC NET जब क्वालिफाई करते हो या फिर किसी पर्टिकुलर स्टेट का सेट एग्जाम आप क्वालिफाई करते हो तो आप सिर्फ उसी स्टेट में एलिजिबल हो असिस्टेंट Professor बनने के लिए। अगर UGC NET qualify करते हो तो पूरे इंडिया में आप एलिजिबल हो, कहीं भी, किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में, किसी स्टेट यूनिवर्सिटी में एंड कॉलेजेस में। अभी जो मैं बात कर रहा हूँ वो है कॉलेज कैडर की बात, ठीक है, जो कि कमीशन होता है, पब्लिक सर्विस कमीशन जो एक स्टेट का होता है वो ऑर्गेनाइज करवाता है। हर स्टेट का, हर पब्लिक सर्विस कमीशन का एक अपना सिस्टम होता है। कई कई जगह एग्ज़ाम होता है, उसका भी एक अलग पैटर्न होता है, कई जगह सीधे इंटरव्यू होते हैं, तो बहुत कुछ हो सकता है। मैं हिमाचल प्रदेश की पर्टिकुलरली बात करूं तो मैंने अपना जो मास्टर्स 18 में कंप्लीट की और साथ साथ बहुत पढ़ाई करता था, मास्टर्स में गोल्ड मेडलिस्ट भी मैं रहा और सर्दियों की छुट्टियों भी मैं पढ़ता था, मतलब बहुत पढ़ता था। और सुबह सुबह कई बार तीन तीन बजे उठ के लाइब्रेरी चला जाता था, रात को 9-10 बजे आता था, बारिश में, धूप में, सर्दी में। बाइक थी, चलो भगवान की दया से, माँ बाप की दया से बाइक थी मेरे पास आने जाने के लिए। शिमला में जंगल का रास्ता होता है, तेंदुए का भी खतरा होता है, बड़ा कुछ होता है, लेकिन फिर भी अगर ज़िंदगी में आपको कुछ करना है तो लड़ना तो पड़ेगा। वो लड़ना आपको परिस्थितियों से है, वो किसी भी प्रकार की परिस्थितियाँ हो सकती है, है ना। कई लोगों को फाइनेंशियल प्रॉब्लम होती है, भगवान की दया से, माँ बाप की दया से मुझे ऐसी कभी प्रॉब्लम नहीं आई, लेकिन स्ट्रगल फिर भी आपको करना पड़ता है, स्ट्रगल बहुत ज़्यादा करना पड़ता है।
तो मैंने गोल्ड मेडल लिया, उसके बाद भी मुझे एक साल लग गया, मास्टर्स के बाद भी दिन रात की पढ़ाई से एक साल मुझे लग गया UGC NET qualify करने में, क्योंकि इंग्लिश सब्जेक्ट है, ऊपर से जनरल कैटेगरी भी थी, तो थोड़ा चैलेंजिंग है, इम्पॉसिबल कुछ नहीं है, थोड़ा चैलेंजिंग होता है, ठीक है। तो चैलेंजेस जब आप अपनी लाइफ में लेते हो तो वही चैलेंजेस आपको बेस्ट बनाते हैं, वही चैलेंजेस आपको बेटर बनाते हैं। और फेलियर्स बहुत ज़्यादा देखे मैंने, मैं लगा रहा लगा रहा, मैं JRF की तैयारी में लगा रहा, लेकिन मेरा JRF qualify नहीं हुआ, हर बार पॉइंट पॉइंट पर रह जाता था। बहुत धक्के खाए, बहुत इधर से उधर, कभी कहीं कोचिंग के लिए, कभी कहीं, कभी कहीं, बहुत कुछ किया, लेकिन JRF हमेशा रह जाता था। आज मैं छः बार नेट निकाल चुका हूँ, जो कि अब मैं स्टॉप कर रहा हूँ, क्योंकि अब मैं असिस्टेंट Professor लग गया हूँ। अगर मुझे अब JRF मिल भी जाता है तो भी उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो इसीलिए मैं अब एग्ज़ाम देना मतलब बंद, एग्ज़ाम मैं दूंगा लेकिन अटैम्प्ट नहीं करूँगा, सिर्फ एग्ज़ाम दूंगा, इसीलिए क्योंकि आप लोग UGC NET aspirants जो है उसके लिए मुझे कट ऑफ प्रोडिक्ट करनी होती है और आपके लिए मुझे रिव्यू लेकर आना होता है एग्ज़ाम का। तो मैं जाऊंगा, एग्ज़ाम दूंगा, लेकिन अटैम्प्ट नहीं करूंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि किसी की एक सीट जाए। आज तक मैंने आप लोगों की सीट इसलिए खाई क्योंकि मुझे JRF चाहिए था। अब NTA ने, UGC ने कोई ऐसा प्रोसीजर बनाया नहीं है कि जिन्होंने JRF करना है वो सिर्फ अलग से JRF के लिए अप्लाई करें। उसमें नेट विद JRF होता है या फिर सिर्फ नेट होता है। अब सिर्फ नेट का हमने क्या करना है, नेट विद JRF qualify करेंगे, अगर NET JRF की मेरिट में नहीं आते तो नेट क्वालिफाई करेंगे। तो ये सिस्टम की कमी है। आप उन लोगों को कोसना बंद कर दो जिनको आप कहते हो कि आपने JRF निकाल दिया। हाँ, मैं ये मानता हूँ कि अगर आपने JRF qualify कर लिया है और आपकी फेलोशिप है, तो आप अगर ये दोबारा एग्जाम दे रहे हो तो आप बहुत गलत कर रहे हो, आपको शर्म आनी चाहिए, बहुत गलत कर रहे हो आप, किसी और की सीट जा रही है। लेकिन हाँ, अगर आप फेलोशिप की लड़ाई लड़ रहे हो जैसे मैंने लड़ी थी, तो आप गलत नहीं हो, तो वो सिस्टम की कमी है कि वहाँ पे कोई अलग से ऐसा ऑप्शन नहीं है कि अगर आप JRF की मेरिट में आ रहे हो तभी आपको JRF मिले, अन्यथा आपको कुछ ना मिले, कुछ ऐसा ऑप्शन वहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। तो ये बात ही UGC NET JRF की। उसके बाद मैंने MPhil भी की, MPhil में मुझे HPU JRF की फेलोशिप भी लगी। एक हमारा यूनिवर्सिटी का अलग से JRF होता है, वो जो टॉपर होता है उसको मिलता है, तो उस पर भी वो मुझे वो मिला। उस पर मुझे पढ़ाने का भी मौका मिला डिपार्टमेंट में, एक साल यूनिवर्सिटी में मैंने पढ़ाया। बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था, बहुत अच्छे मुझे स्टूडेंट्स मिले, मुझे बहुत कुछ सीखने को भी मिला और सिखाने का भी मौका मिला। उसके बाद मैंने एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी में भी जॉब की, वहाँ पे भी मैंने कुछ टाइम पढ़ाया। लेकिन तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप किसी सरकारी यूनिवर्सिटी से ही अपनी पढ़ाई करें, ठीक है। अगर लास्ट ऑप्शन है आपके पास तो प्राइवेट यूनिवर्सिटी में जाइए। कई यूनिवर्सिटीज़ अच्छी भी होती है, मैं ये नहीं कह रहा कि सारी खोखली होती है, लेकिन मैक्सिमम होती है। तो उसके बाद मैंने MPhil अपना पूरा किया और उसके बाद मेरे पास JRF नहीं था, तो फेलोशिप नहीं थी, तो मैं दर दर भटकता रहा PhD के एडमिशन के लिए। IITs, पांच IITs में मैंने अप्लाई किया था। IIT Delhi में मेरा रिसर्च प्रपोजल भी शॉर्टलिस्ट हुआ था, मैंने इंटरव्यू भी दिया था, लेकिन वो बहुत फॉर्मेलिटी के लिए इंटरव्यू हुआ था।
तो मतलब उनको भी JRF चाहिए। Everybody prefers JRF because if you are getting a fellowship from UGC तो उससे वो बच जाते हैं आपको फेलोशिप देने से, क्योंकि आईआईटी में फेलोशिप मिलती है JRF के बराबर ही। बाकी जगह मेरा रिसर्च प्रपोजल शॉर्टलिस्ट नहीं हुआ क्योंकि वही JRF वाली प्रॉब्लम। और भी कई यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई किया था, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ धर्मशाला, इग्नू का ऑल इंडिया लेवल का एंट्रेंस टेस्ट दिया था, उसको भी मैंने क्वालिफाई किया था। सेंट्रल यूनिवर्सिटी धर्मशाला में मेरा थर्ड रैंक था एंट्रेंस में। और पंजाब यूनिवर्सिटी भी मैं गया था, वहाँ पे किसी गाइड से मेरी जान पहचान नहीं थी तो मुझे एडमिशन नहीं मिली। ये सारे रीज़न रहे जो मुझे एडमिशन नहीं मिली। एक बहुत ही अच्छे कॉलेज में शिमला में, वहाँ मैंने असिस्टेंट Professor का इंटरव्यू दिया था, सिर्फ दो सीट्स थी, वहाँ पे भी कुछ और ही चल पड़ा तो वो वहाँ भी मेरी जॉब नहीं लगी। मतलब धक्के खाए ज़िंदगी में, दर दर भटके हम। भले ही हमें ठीक है फाइनेंशियली इतनी कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं थी, माँ बाप ने हमेशा सपोर्ट किया कि बेटा तू पढ़, हम तुझे पढ़ाना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि तेरी जॉब लगे तो बहुत अच्छा है हमारे लिए, ठीक है। छोटा सा मेरा फैमिली बिजनेस है, लेकिन पापा ने मुझे हमेशा ये कहा कि तू पढ़, तुझे सिर्फ पढ़ाई करनी है, एक अच्छी नौकरी मिलेगी, ज़िंदगी भर की रोटी खाएगा। बिजनेस में रिस्क है, है ना। कई बार लाइफ में जब मैंने बहुत फेलियर्स देखे, JRF में इतने फेलियर्स देखे, तो मुझे कभी कभी लगता था यार पढ़ाई छोड़ देनी है, अपना बिजनेस देख लूँगा, पापा के साथ मैं बिजनेस में हाथ बटा लूँगा, कुछ नहीं रखा है पढ़ाई में, मैं तंग आ गया हूँ पढ़ पढ़ के। शरीर में इतनी बीमारियाँ लग गई थी, सर्वाइकल मुझे हुआ, माइग्रेन मुझे हुआ, लोअर बैक पेन, साइटिका अभी तक है, ज़्यादा देर बैठूंगा तो दर्द हो जाती है, और भी डाइजेशन से लेकर प्रॉब्लम है। तो मैं आप लोगों को बोलूँगा, जब हमारी सिटिंग बहुत ज़्यादा होती है पढ़ाई में तो हमारे शरीर को बीमारियाँ घेर लेती है, ये बहुत नेचुरल सी चीज़ है। तो इसीलिए जब आप पढ़ते हो तो कोशिश करना कि हर रोज़ आधा घंटा सुबह और आधा घंटा शाम को आप कोई फिजिकल एक्सरसाइज करें, यानी कि रनिंग करें। आधा घंटा सिर्फ रनिंग भी कर रहे हो तो आपका काम बन जाएगा, फालतू की बीमारी नहीं लगेगी। हालांकि अब मैं ठीक हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन कभी अगर ज़्यादा सीटिंग करनी हो तो दिक्कत आती है। ऐसे ठीक है, ऐसे बढ़िया हंसता खेलता हूँ मैं, पार्टी भी करता हूँ, दोस्तों के साथ घूमता फिरता हूँ, बढ़िया है, सब बढ़िया चल रहा है। खैर अब तो अच्छा चलेगा ही, लेकिन ऐसा ऐसा मेरा जो स्ट्रगल रहा, तो पीएचडी के लिए कई जगह भटका, लेकिन उसके बाद फिर हमारी यूनिवर्सिटी में एक एंट्रेंस आया, क्योंकि पहले तो डायरेक्ट एडमिशन होती जिनकी फेलोशिप है, तो फेलोशिप वाले तो सब अंदर हो गए क्योंकि उनके पास फेलोशिप थी, वो किसी भी रीज़न से हो सकती है, तो उनकी एडमिशन हमारे से पहले हो गई थी जो हमारे जूनियर थे। तो चलो अच्छी बात है, सबकी अपनी किस्मत है। लेकिन चार साल बाद जो एंट्रेंस आया, उसके बाद जब मैंने सिर्फ तीन सीट्स थी, वो भी ओपन थी, कोई कैटेगरी के लिए कोई बटी नहीं थी, तो उसमें मैंने टॉप किया था एंट्रेंस टेस्ट में अपने हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में शिमला में, तो मुझे एडमिशन मिली पीएचडी में। तो ये रहा पीएचडी तक का सफ़र। उसके बाद कमीशन आया, पब्लिक सर्विस कमीशन, तो इसमें मैंने सद्य को सबसे पहले तो फॉर्म भरना पड़ता है ऑब्वियसली, तो मैंने फॉर्म भरा। और इंग्लिश में अगर मैं बात करूँ ना, तो हमने जो सब्जेक्ट चूज़ किया वो बहुत ही अच्छा है।
तो अब उसमें क्या है कि इंग्लिश में सीट्स बहुत ज़्यादा आती है और UGC NET qualify करना मुश्किल है, लेकिन सीट्स काफ़ी होती है क्योंकि इंग्लिश जो है हर कॉलेज में सब्जेक्ट होता है। तो इस हिसाब से जब आप रिटर्न की तैयारी करते हो तो रिटर्न की तैयारी बिल्कुल UGC NET और सेट की तरह ही होती है, उसमें मुझे कुछ भी अलग बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हिमाचल प्रदेश में जो पब्लिक सर्विस कमीशन होता है उसमें इंग्लिश सब्जेक्ट की अगर मैं बात करूं तो 14 क्वेश्चन यानी कि 14 क्वेश्चन आउट ऑफ 100 आपको ग्रामर से पूछे जाएंगे, ठीक है, आ, मतलब इंग्लिश लैंग्वेज ग्रामर जो भी है। और एट क्वेश्चंस, एट क्वेश्चंस आपको एच पी जी के के आएंगे, ठीक है, और एट क्वेश्चन जो आपको है वो पूरा वर्ल्ड इंडिया जो करंट अफेयर है, जनरल नॉलेज है, वो पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए मुझे इतना, मुझे, मैंने तो जो पढ़ा था चार पाँच दिन पढ़ा था, जो भी पढ़ा था यूट्यूब से इधर उधर से जो, जो भी मुझे मटेरियल मिला, तो नेगेटिव मार्किंग होती है इस एग्जाम में, ठीक है। तो अगर इसको देखें हम आठ और आठ सोलह और चौदह, ये हो गए तीस, और जो सत्तर क्वेश्चन है, सेवेंटी क्वेश्चन है, वो आपको सब्जेक्ट से आएंगे, जो कि बिल्कुल UGC NET और सेट की तरह ही सिलेबस आपका रहता है, कहीं से भी उठा के डाल सकते हैं। इतना ज़रूर कहूँगा कि आप इंडियन पे थोड़ा ज़्यादा फोकस कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद इसका जो प्रोसीजर है, पहले आपका रिटन एग्जाम होता है, फिर क्या होता है कि एक सीट पे तीन लोगों को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। जैसे हमारे जनरल कैटेगरी में 19 सीट्स थी तो लगभग 60 लोगों को उन्होंने बुलाया था। अब जो बाहर के लोग हैं, आउट ऑफ स्टेट जो लोग हैं जो अप्लाई करना चाहते हैं, अगर वो अप्लाई करते हैं तो they will be considered in general category only. आप किसी भी कैटेगरी से हो, आपको जनरल कैटेगरी में कंसीडर किया जाएगा। इससे क्या होता है कि हिमाचल के जो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कंपटीशन थोड़ा बढ़ जाता है, और जो कैटेगरी के लोग हैं S C, S T, O B C, ex serviceman जो भी है, वो सब हिमाचल के ही कंसीडर होंगे। अगर आप बाहर के हैं तो आपको जनरल में कंसीडर किया जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से तीन लोगों को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है एक सीट पे। तो आपको कोशिश करनी है, अगर आप जनरल कैटेगरी से हो या फिर आउट ऑफ स्टेट हो तो आपको टॉप सिक्सटी लोगों में आना है अगर सीट्स नाइनटीन है। अगली बार शायद दो या ढाई साल में अगला जो एग्ज़ाम है वो आने वाला है, ऐसा सुनने में आ रहा है। तो उसके बाद आपका इंटरव्यू होता है, ठीक है। तो इंटरव्यू में जो है वो बहुत ही बेसिक सी डिटेल से इंटरव्यू की मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, नहीं तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। इंटरव्यू की वीडियो मैं अलग से बनाऊंगा कि इंटरव्यू मेरा कैसा एक्सपीरियंस रहा और इंटरव्यू के लिए आपको कैसे तैयारी करनी है, किस तरह से, ठीक है। एक बार पीएचडी इंटरव्यू पे मैंने वीडियो बनाई थी, वो मैं बना चुका हूँ, और ये वीडियो मैं अलग से बनाऊंगा। तो अगर आप लोग ऑलरेडी मेरे सब्सक्राइबर्स थे या हो तो मैं आपसे हाथ जोड़ के मतलब आपका मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ, क्योंकि आप लोगों से मैं बहुत सालों से जुड़ा हूँ, मैं आप लोगों के लिए मेहनत करता हूँ, आप भी मेरे लिए कुछ ना कुछ देते हो, यानी कि दुआएं देते हो या फिर आप कुछ भी करते हो, मुझे मेरे नोट्स परचेज़ करके मुझे फाइनेंशियली सपोर्ट देते हो।
तो मतलब मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आप लोगों ने मेरे लिए इतनी दुआएं की। मैं कमेंट्स पढ़ता रहता था तो आप लोगों की विशेज़ जो थी वो बहुत अच्छी विशेज़ हुआ करती थी, मतलब अभी भी होती है और आगे भी होगी मैं उम्मीद करता हूँ। तो आप लोगों की जो दुआएं हैं वो मुझे लगी। हालांकि JRF मेरी किस्मत में नहीं था, जो आपकी किस्मत में नहीं है वो नहीं है, आप फिर जो मर्जी कर लो। लेकिन ऐसा नहीं है, ज़िंदगी में हमें एक्शंस तो करने ही पड़ते हैं। अगर हम एक्शंस ही नहीं करेंगे तो फिर रिजल्ट कैसे आएगा, है ना। अब मुझे नहीं पता था कि असिस्टेंट Professor बनना ही मेरी किस्मत में लिखा था। मेरे ये दिमाग में इतना था भी नहीं कभी, मेरे दिमाग में सिर्फ JRF था, JRF, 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 JRF। हालांकि अब पता लग रहा है कि JRF करके भी कुछ नहीं है इतना, 4-5 साल की आपको फेलोशिप लगेगी, उसके बाद कहाँ जाओगे, क्या करोगे, है ना। तो मतलब कई बार ज़िंदगी में हमें जब फेलियर्स मिलते हैं हमें लगता है यार भगवान जो है हमारे साथ बहुत ही अनफेयर कर रहा है ट्रीटमेंट, है ना। लेकिन जो उसने आपके लिए चीज़ सोची है ना वो राइट टाइम पे राइट सिचुएशन में आपके पास आएगी। भगवान ने मेरे लिए सोचा था कि तुझे मैं असिस्टेंट Professor की नौकरी लगवाऊंगा, तू JRF के पीछे क्यों भाग रहा है। लेकिन मैंने हमेशा JRF के लिए ही मेहनत की थी। सुबह उठता था, 3 बजे उठता था तो ऐसे ज़ोर से चिल्लाता था JRF JRF, फिर उठता था, फिर पढ़ने बैठता था, 15-15 घंटे दिन की स्टडी किया करता था। तो शायद वही स्ट्रगल था जो आज असिस्टेंट Professor के लिए काम आया। और आप लोगों की दुआएं भी थी, जो मैंने लेक्चर्स आपको डिलीवर किए यूट्यूब पे, उसने भी मुझे बहुत हेल्प किया। मैं, मुझे खुद बहुत कुछ सीखने को मिला। PhD entrance की जब मैं तैयारी करता था या फिर किसी भी चीज़ की, तो मैं खुद के लेक्चर्स देख के जाता था, अपना रिवीजन हो जाए ताकि। तो अपने नोट्स जो मैंने आपको भी मैं देता हूँ, आप लिंक ढूंढ सकते हो डिस्क्रिप्शन में अगर आपको UGC NET के लिए नोट्स लेने हैं मेरे। फिलहाल आज की डेट में literary theory, literary criticism, culture studies and major works की एक लिस्ट है जो मैं आपको प्रोवाइड करवाता हूँ। आने वाले टाइम में शायद मैं और भी नोट्स बनाऊँ, तो आप अपडेटेड रहिएगा, मेरी लेटेस्ट वीडियोस देखते रहिएगा। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, danamultitasker वहाँ पे नाम है। फिलहाल चैनल का नाम भी danamultitasker है, हो सकता है आने वाले टाइम में मैं चैनल का नाम थोड़ा सा चेंज करूँ। तो फिलहाल ये थी मेरी जर्नी, ए, मतलब एक मास्टर्स से लेकर यहाँ तक की असिस्टेंट Professor की। तो अभी कुछ दिन में मेरी ज्वाइनिंग होने वाली है, अभी ताज़ा ताज़ा ही मैं लगा हूँ और गर्मा गर्म। तो कुछ दिन में ज्वाइनिंग है और मैं कोशिश करूँगा। मुझे तो ये लगता है कि ये एक बहुत लंबे सफ़र की एक छोटी सी शुरुआत है जो मैं करने जा रहा हूँ, और मैं आगे भी उम्मीद करूँगा कि मुझे आप जैसे बहुत अच्छे बच्चे मिले, स्टूडेंट्स मिले, और मैं आप लोगों के लिए और ज़्यादा कर पाऊँ, आप लोगों के सपने जो है उनको अचीव करने में आप लोगों की मदद कर पाऊँ जितना मुझसे हो पाएगा, है ना। तो ठीक है, आज की वीडियो में यही बात करनी थी। इंटरव्यू की मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा कि कैसे होता है, क्या होता है, ठीक है। कितनी कट ऑफ, कट ऑफ की अगर मैं बात करूँ तो वो एग्ज़ाम के लेवल पे डिपेंड करता है। इस बार का जो एग्ज़ाम था वो एक्सट्रीमली टफ एग्ज़ाम था, मतलब UGC NET मैंने 10 बार दे दिया गिन के, इतना टफ एग्ज़ाम मैंने कभी नहीं देखा। तो ऊपर से नेगेटिव मार्किंग अलग होती है, तो 32 के आसपास हमारी कट ऑफ गई थी जनरल की, और एससी की 21 के आसपास, और एससी की 20 थी शायद। इसमें एक मिनिमम क्राइटेरिया होता है, जनरल के लिए 25 नंबर और कैटेगरी के लिए 20 नंबर होने चाहिए। अगर इससे नीचे आपके हैं तो आप फेल है, आपको इंटरव्यू के लिए कॉल नहीं आएगी, भले आप कट ऑफ में आते हो नहीं आते हो, है ना। तो क्वालिफाई करने के लिए आपको 25 नंबर जनरल में और 20 नंबर कैटेगरी में, चाहे वो कोई भी कैटेगरी है, उसमें लेने पड़ेंगे। तो एससी की तो कट ऑफ बिल्कुल आ गई थी 20 पे, और एसटी की 21 के आसपास और ओबीसी की भी इसके आसपास ही थी, तो और जनरल की 32 पे थी। तो इतना सा आप लो-, लोगों ने ध्यान रखना है ना। तो ठीक है, ओके बाय, खुश रहिए, आबाद रहिए, किसी की जान तो किसी की फरियाद रहिए। बाय।